नमस्कार दोस्तों, आज हम नॉर्दर्न कोलफील्ड लिमिटेड सिंगरौली का previous year question paper solve करेंगे। और इसकी एक बात ध्यान रखिए, इसका मैंने पीडीएफ Telegram Channel पर डाल दिया है और आप पहले उसको सॉल्व करिएगा, उसके बाद ये वीडियो देखिएगा, जिससे आपको एकदम एग्जामिनेशन वाला हॉल में एग्जामिनेशन हॉल का एक्सपीरियंस मिलेगा। और एक बात ध्यान रखिएगा कि ये जितना भी क्या कहते हैं इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो आप खुद पढ़ लीजिएगा, मैं इसमें अपना टाइम वेस्ट नहीं करने जाऊँगा। आप, आप मैं direct question solve question start करने जा रहा हूँ, आप इसको पढ़ लीजिएगा। तो चलिए हम अपना पहला क्वेश्चन देखते हैं। पहला क्वेश्चन क्या है, वर्तमान में त्रिपुरा राज्य के मुख्यमंत्री का क्या नाम है? त्रिपुरा राज्य के मुख्यमंत्री का क्या नाम है? विप्लव कुमार देव, विप्लव कुमार देव नाम है। और एट प्रेजेंट वर्तमान में भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त का नाम क्या है? क्या है? श्री सुनील अरोड़ा। और पहले हमारे चीफ इलेक्शन कमिश्नर कौन थे? आ, सुकुमार सेन। सुकुमार सेन जी हमारे पहले चीफ इलेक्शन कमिश्नर थे। और निम्न में से कौन सा आयुध भारतीय सेना से संबंधित नहीं है? Which of the following artillery does not related to with Indian forces? कौन सा नहीं है? ब्रह्मास्त्र। ब्रह्मास्त्र जो है इंडियन इंडियन आर्टिलरी आर्टिलरी से रिलेटेड नहीं है। और पहले देख लेते हैं इसमें कौन सा क्या क्या काम है। नाग क्या है? नाग क्या है? एक एंटी गाइडेड टैंक मिसाइल है। और पिनाका, पिनाका क्या है? मल्टीपल रॉकेट लॉन्चर है। और ब्रह्मोस, ब्रह्मोस क्या है? सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल है। इससे भी रिलेटेड क्वेश्चन आते हैं। और इसरो का प्रथम चंद्रयान मिशन किस वर्ष में प्रारंभ हुआ था? कब हुआ था? 2008 में हुआ था। और किस डेट को हुआ था? 22 अक्टूबर को हुआ था। और हिंदी भाषा की लिपि कौन सी है? हिंदी भाषा की कौन सी लिपि है? देवनागरी है, देवनागरी है। और नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिंदी भाषा में कुल कितने व्यंजन होते हैं? कितने व्यंजन होते हैं? 33 होते हैं। यानी how many consonant are there in Hindi language? 33, 33 होते हैं। और वॉवल्स कितने होते हैं? वॉवल्स होते हैं 10 होते हैं हिंदी में। और Hindi language is the official language, Hindi language is the official language of India. Hindi भाषा भारत का हाँ, राज्य भाषा है, राज्य भाषा है। और ये ऑफिशियल लैंग्वेज हमारे किस शेड्यूल में आता है? 8 शेड्यूल में आता है। और टोटल कितने ऑफिशियल लैंग्वेज है? 22 ऑफिशियल लैंग्वेज है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, निम्न में से कौन सी ट्रॉफी भारत में क्रिकेट से संबंधित नहीं है? भारत में क्रिकेट संबंधित नहीं, which one of the following trophies does not relate with cricket? कौन सा नहीं है? Vijay Merchant trophy. Vijay Merchant trophy Bharat आ, ये क्रिकेट से रिलेटेड नहीं है। अगली फुटबॉल विश्व कप का मेजबान देश कौन है?
Which country is the host of next football world cup? Qatar. Qatar है। और ये कब होगा? 2022 में होगा। 2022 में कतर में होगा फुटबॉल वर्ल्ड कप। और ये कौन इसको होस्ट कर, ये फीफा करता है, फीफा इसको ऑर्गेनाइज करता है। और which of the following country does not belong only to Asia continent, does not belong है। निम्न में से कौन सा देश केवल एशिया महाद्वीप में नहीं स्थित है? कौन सा नहीं है? रूस। रसिया जो है बिलोंग नहीं करता, रसिया आपका यूरोपियन कॉन्टिनेंट से बिलोंग करता है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, ओहो, नेक्स्ट हमारा निम्न में से कौन सी योजना भारत सरकार से संबंधित नहीं है? कौन सी योजना भारत सरकार से संबंधित नहीं? Which of the following scheme does not own by the government of India? कौन सा है? प्रधानमंत्री कुशल विकास योजना। प्रधानमंत्री कुशल विकास योजना नहीं बिलोंग करता है। और नेक्स्ट हमारा है, अगला क्रिकेट विश्व कप किस देश में आयोजित किया जाना है? ये 2018 का वर्ल्ड कप है, 2019 का football cricket world cup England and Wales में हुआ था। इंग्लैंड, अब जो नेक्स्ट वर्ल्ड कप होगा क्रिकेट वर्ल्ड कप, वो इंडिया में होगा। और ये ऐसा, ऐसा पहली बार होगा कि इंडिया अकेला ही इस वर्ल्ड कप को ऑर्गेनाइज करेगा, नहीं तो हमेशा होता था कि इंडिया बांग्लादेश श्रीलंका के साथ मिलकर ऑर्गेनाइज करता था cricket world cup. Next question है, where is the headquarter of ICC situated? International cricket council का मुख्यालय कहाँ स्थित है? कहाँ स्थित है? दुबई में स्थित है। और which of the following gallantry award does not belong to Indian armed forces? निम्न में से कौन सा अवार्ड भारतीय सैन्य बलों से संबंधित नहीं है? इसमें दो ऑप्शन है, दो ऑप्शन सही होंगे, परम परमवीर चक्र और आंतरिक सुरक्षा पदक। ये दोनों सी और डी दोनों Indian armed forces gallantry award से रिलेटेड नहीं है। और क्या है? Which is the supreme commander of the Indian armed forces? भारतीय सेनाओं का सर्वोच्च कमांडर कौन होता है? कौन होता है? प्रेसिडेंट होता है। ऑप्शन ए सही होगा। इस समय भारत के राष्ट्रपति कौन है? राष्ट्रपति भारत के हैं रामनाथ कोविंद जी हैं। और at present largest railway platform of the world belong to which of the following country? वर्तमान में दुनिया का सबसे लंबा रेलवे प्लेटफॉर्म निम्न में से किस देश में स्थित है? किस देश में स्थित है? भारत। ऑप्शन डी होगा, इंडिया में स्थित है, इंडिया में। और इंडिया में सबसे बड़ा किस कहाँ पर है? गोरखपुर में है और सबसे बड़ा है। और दूसरे नंबर पर कोलम, कोलम केरल में है, कोलम केरल में। और तीसरे नंबर पर है खड़गपुर रेलवे स्टेशन, सबसे बड़ा प्लेटफॉर्म है। सबसे बड़ा गोरखपुर, फिर कोलम, कोलम केरल में है, और फिर खड़गपुर, खड़गपुर आपका वेस्ट बंगाल में है।
अब नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है? White revolution in India is also known as. देश में श्वेत क्रांति को अन्य किस नाम से भी जाना जाता है? ऑपरेशन फ्लड के नाम से जाना जाता है, ऑपरेशन फ्लड के नाम से जाना जाता है। और ये कब ऑपरेशन फ्लड हुआ था? 1970, 1970 में ऑपरेशन फ्लड स्टार्ट हुआ था। और किसके मतलब किसने इसे लॉन्च किया था? एनडीडीबी ने। एनडीडीबी का फुल फॉर्म क्या है? National dairy, national dairy development board है। एनडीडीबी ने ये, ये ऑपरेशन फ्लड को लॉन्च किया था। In which year IPL 2020 was launched in India? Bharat में आईपीएल 2020 किस वर्ष प्रारंभ हुआ था? ऑप्शन बी 2007, 2007 में लॉन्च हुआ था। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, भारत की राष्ट्रीय राजधानी कुल कितने देशों प्रदेशों में घिरी हुई है? National capital of India is surrounded by how many states? दो से दो स्टेट से घिरा हुआ, कौन सा? हरियाणा एंड यूपी से घिरा हुआ है। एंड जो हमारा दिल्ली है वो हरियाणा एंड यूपी से घिरा हुआ है। Which state of India is surrounded by maximum states including union territories? Bharat का कौन सा राज्य अधिकतम राज्यों व केंद्र प्रशासित प्रदेशों को लेकर घिरा हुआ है? कौन सा है बता सकते हैं? ऑप्शन ए होगा, उत्तर प्रदेश होगा। ये टोटल 9 राज्यों से घिरा हुआ है। और नेक्स्ट हमारा है Padmavat is written by. Padmavat के राइटर कौन है? मलिक मोहम्मद जायसी, ऑप्शन डी सही होगा। नेक्स्ट हमारा Vande Mataram was originally written by. Vande Mataram की रचना किस कवि ने की थी? बंकिम चंद्र चटर्जी, ऑप्शन सी सही होगा, बंकिम चंद्र चटर्जी ने की थी। Literature Kamayani is written by which poet? Kamayani किसके द्वारा, कामायनी काव्य की रचना किस कवि ने की है? Jaishankar Prasad ji, option B. Next हमारा, निम्न में से कौन सा शब्द उपवास का पर्यायवाची नहीं है? Which of the following word is not a synonym? Synonym मतलब पर्यायवाची होता है हिंदी वर्ड उपवास। कौन सा है? ऑप्शन ए सही होगा, तंद्रालु। तंद्रालु है जो, आ, उपवास का पर्यायवाची नहीं है। यानी उपवास का कौन कौन सा पर्यायवाची है? लंघन है, व्रत है, निराहार है। व्रत, लंघन और नि-, निराहार। नेक्स्ट हमारा है 25वां number, which of the following is antonym. Antonym मतलब होता है विलोम ऑफ हिंदी वर्ड अंगीकार। अंगीकार का विलोम शब्द निम्न में से कौन है? अस्वीकार होगा, अस्वीकार।
नेक्स्ट हमारा है, sorry, which of the following Hindi word has written in correctly. Hindi में से कौन सा शब्द सही नहीं लिखा है? कौन सा सही नहीं, सही लि, नहीं लिखा है? ये साप्ताहिक होगा, साप्ताहिक जो है सही नहीं लिखा हुआ है। नेक्स्ट हमारा who among the following is also known as light of Asia. निम्न में से किसे लाइट ऑफ एशिया भी कहते हैं? लाइट ऑफ एशिया किसे कहा जाता है? गौतम बुद्ध जी को कहा जाता है। और गौतम बुद्ध जी का मैंने स्पेशली डेडिकेटेड एक वीडियो भी अब मेरे चैनल पर है, आप उसे जाकर देख सकते हैं। इसका लिंक, उसका लिंक आपको आई बटन पर मिल जाएगा। गौतम बुद्ध का लेक्चर जो मैंने है मेरे चैनल पर, उसका लिंक आई बटन पर मिल जाएगा। और नेक्स्ट देखते हैं हमारा क्वेश्चन कौन सा है। Which of the following Indian state has got the highest spread of national highways. Bharat के किस राज्य में राष्ट्रीय राजमार्ग सड़कों की लंबाई सर्वाधिक है? कहाँ, किसमें है? ऑप्शन डी महाराष्ट्र, महाराष्ट्र में है। नेक्स्ट है population of which Indian state is lowest. Bharat के किस राज्य की जनसंख्या सबसे कम है? सिक्किम का है, सिक्किम राज्य में सबसे कम जनसंख्या है। और एक बात याद रखिए कि अठारह जो पहला जनसंख्या जो गणना हुआ था अठारह सौ बहत्तर में हुआ था लॉर्ड मायो के काल काल में, कार्यकाल में। लेकिन जो हमारा फर्स्ट कंप्लीट जो सेंसस हुआ था अठारह सौ इक्यासी में हुआ था, और इसी के बाद ही हर दस साल बाद ये सेंसस होता है, जन जनगणना होता है। और ये पहला जो जनगणना हुआ था ये अठारह सौ इक्यासी वाला जो लॉर्ड रिपन के कार्यकाल में हुआ था, इसी के बाद हमेशा दस साल बाद आपका जनगणना होता है। और अठारह सौ बहत्तर वाला जो था ये पूर्णतः मतलब हर चीज को कंप्लीट नहीं करता था। ये हमेशा फर्स्ट कंप्लीट पूछे तो अठारह सौ इक्यासी होगा, अगर मतलब लॉर्ड मेयो कार्य कार्यकाल वाला अठारह सौ बहत्तर वाला, अठारह सौ इक्यासी वाला लॉर्ड रिपन के कार्यकाल का था। और अठारह सौ इक्यासी के बाद ही हमारा का ये रेगुलर ये जनगणना होता है। Which states of India are involved in Kaveri water dispute? Kaveri जल विवाद किन दो राज्यों के बीच है? तमिलनाडु और कर्नाटक के बीच में। ऑप्शन डी सही होगा। The latest census of India was concluded in which year? Bharat में अंतिम जनसंख्या गणना कब संपन्न हुई? 2011 में। अब इसके 2011 में हो चुका है जनगणना, अब कब होगा? 2021 में जनगणना होगा।
नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, which of the following city geographically famous as कोयला नगरी? कोयला नगरी के भौगोलिक नाम से कौन सा नगर मशहूर है? कौन सा है? सबको पता होगा, ये धनबाद है। धनबाद कोयला नगरी के नाम से मशहूर है। चलिए देखते हैं हमारा नेक्स्ट प्रश्न क्या है। नेक्स्ट प्रश्न है, which of the following cities famous as steel city? इस्पात नगरी के नाम से कौन सा नगर प्रसिद्ध है? कौन सा नगर प्रसिद्ध है इस्पात नगरी के नाम से? जमशेदपुर, ऑप्शन डी सही होगा, Jamshedpur. The national flower of India, Bharat का राष्ट्रीय फूल कौन सा है? भारत के राष्ट्रीय पुष्प का नाम क्या है बताइए। ऑप्शन सी कमेंट कीजिए, कमल, लोटस है, ऑप्शन सी सही होगा। What is the name of India national aquatic animal? Bharat के राष्ट्रीय जलीय जीव का नाम क्या है? सभी को पता होगा, रिवर डॉल्फिन है। गैंगेटिक डॉल्फिन भी नाम दिया जाता है, Gangetic dolphin. Which of the following instrument is utilized in measuring atmospheric pressure? वायुमंडलीय दाब मापने के लिए किस यंत्र का प्रयोग किया जाता है? बैरोमीटर का प्रयोग किया जाता है। हु इज द, नेक्स्ट हमारा है, who is the first Nobel Prize winner of India? Bharat के प्रथम नोबेल पुरस्कार विजेता निम्न में से कौन है? रविंद्रनाथ टैगोर, ऑप्शन ए होगा। यहाँ ठाकुर लिखा हुआ, टैगोर जी होंगे, रविंद्रनाथ टैगोर। हमारा नेक्स्ट प्रश्न है, भारत के किस राज्य में सर्वाधिक वन क्षेत्र है? In which of this Indian state the area of forest is maximum? कहाँ है? मध्य प्रदेश में है सबसे ज्यादा एरिया है वन क्षेत्र, सबसे ज्यादा वन क्षेत्र मध्य प्रदेश में है। और सबसे ज्यादा परसेंटेज वाइज जो वन क्षेत्र है कहाँ है? मिजोरम में है। मिजोरम में है। मिजोरम में कितना परसेंटेज है? पचासी प्रतिशत है परसेंटेज वाइज सबसे अधिक वन क्षेत्र मिजोरम में। और इस तरह सबसे अधिक एरिया कहाँ है? मध्य प्रदेश में है सबसे ज्यादा वन क्षेत्र। और who founded the scout scouting, scouting की स्थापना किसने की थी? वेडन पॉवेल, ऑप्शन ए सही होगा, वेडन पॉवेल ने की थी। नेक्स्ट हमारा Waterloo is related with which of the following? Waterloo किससे रिलेटेड है? किससे संबंधित है? नेपोलियन से संबंधित है। ऑप्शन बी सही होगा, ऑप्शन बी। नेक्स्ट हमारा प्रश्न क्या है? नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। और नेक्स्ट प्रश्न हम प्रश्न हमारा मैथ से रिलेटेड है। चलिए मैथ देखते हैं क्या है कि a man completes a journey in ten hours. He travels first half of the journey at the rate of 21 kilometer per hour and second half at the rate of 24 kilometer per hour. Find the total journey in kilometer.
एक व्यक्ति, हिंदी में देख लेते हैं, एक व्यक्ति एक यात्रा 10 घंटे में पूरी करता है। यदि वह यात्रा का पहला आधा हिस्सा, यह ये ध्यान रखिए, पहला आधा हिस्सा 21 किलोमीटर प्रति घंटे के हिसाब से और अगला आधा हिस्सा 24 किलोमीटर प्रति घंटे के हिसाब से पूरा करता है, तो वो पूरी यात्रा कितने किलोमीटर, कितने किलोमीटर में कितने, अरे तो पूरी यात्रा कितने किलोमीटर में, कितनी किलोमीटर में होगा। ठीक, तो कैसे करेंगे, पहले मान लेते हैं उसने टोटल डिस्टेंस जो है टू एस कवर किया है। ठीक, टोटल डिस्टेंस है टू एस है, तो यानी आधा एस होगा और दूसरा आधा एस होगा। ठीक है, और टाइम देख लेते हैं, टोटल एस है तो यानी आप टाइम देख लेते हैं, टाइम कितना है, टाइम, टाइम इक्वल टू होता है डिस्टेंस अपॉन स्पीड 21 है, और दूसरा टी वन है ये हमारा, और टी टू देखते हैं एस बटा ट्वेंटी फोर होगा। ठीक, तो T one plus T two, T one plus T two हमारा होगा S by twenty one plus S by twenty four, तो इसमें कितना हो गया S by twenty one by twenty four, और इसका एलसीएम लेंगे तो कितना आएगा वन सिक्सटी एट आएगा एलसीएम, और एस इसका आ जाएगा eight S plus seven S, तो कितना आएगा, और ये T one plus T two हो जाएगा टेन होगा, यहाँ टेन रहेगा, T one plus T two total time दिया हुआ आपका दस घंटा लेता है, तो T one plus T two ten होगा, तो one sixty eight multiply by ten is equal to eight S plus seven S, यानी हो गया आपका fifteen S is equal to one six eight zero, यानी एस is equal to आ गया वन वन टू आ जाएगा, तो टू एस is equal to हो जाएगा two two four kilometre, two two four kilometre, यानी ऑप्शन बी सही हो जाएगा। नेक्स्ट हमारा the ratio between the speeds of two train is seven is to eight. The second train runs 400 kilometers in 4 hours, then the speed of the first train is। ठीक, दो ट्रेनों की चाल का अनुपात सेवन इज टू एट है। यदि दूसरी ट्रेन 400 किलोमीटर की दूरी चा, चार घंटे में तय करता है तो पहली ट्रेन की चाल क्या होगी। ठीक, ये भी सिंपल सा क्वेश्चन है। ठीक, दोनों का train S one by S two देख लेते हैं क्या दिया हुआ है, गिवन है सेवन बाई एट दिया हुआ है। ठीक, और यहाँ तो स्पीड दिया हुआ है एस टू का, एस टू का स्पीड क्या हो जाएगा, distance upon time, distance upon time यानी 100 किलोमीटर पर आवर हो गया एस टू का स्पीड। और एस वन तब इक्वल टू क्या हो जाएगा, S seven by eight multiply by hundred, हमारा इक्वेशन वन, ये हमारा इक्वेशन है वन है, इसकी हेल्प से seven by eight into hundred हो जाएगा। जब आप इसको सॉल्व करेंगे तो कितना आ जाएगा, eighty seven point five kilometre per hour आ जाएगा। ऑप्शन डी सही होगा, option D eighty seven point five kilometre per hour.
अब नेक्स्ट है हमारा, देखते हैं next question 43 number, the total, the total of the ages of the Amar, Akbar and Anthony is 80 years. What is the total of their ages 3 years ago? Amar, Akbar और एंथनी की आयु का योग 80 है, ठीक। 3 साल पहले उनकी उम्र का कुल योग कितना होगा? 3 साल पहले, तो ये ध्यान दीजिएगा, 3 लोग हैं, तीनों का अगर एज का टोटल एज है 80 है, ठीक, 80 है तीनों का एज का टोटल। अगर 3 साल पहले तीनों का 3 साल पहले जाते हैं तो 3 3 करके 9 हो जाएगा। तीन, एक का अमर का 3 साल पीछे और अकबर का 3 साल और एंथोनी का टोटल कितना आ गया, 9 आ गया। तो 80 में से अगर हम 9 माइनस कर दें तो कितना आ गया, 71, यानी कितना हो जाएगा टोटल, 71 हो जाएगा। अब नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन देखते हैं, Amar is older than Akbar and younger than Raj, fatter than Suresh and thinner than Rajesh. एक बात इस बस घुमाया हुआ है। And if the Rajesh and if the age of Akbar is 20 years and the age of Rajesh is 35 years, then what is the age of Akbar. ठीक, अमर अकबर से बड़ा है और राज से छोटा है, सुरेश से मोटा है और राजेश से पतला है, और अकबर की उम्र 20 साल है और राजेश की उम्र 35, तो अकबर की उम्र क्या है? देखो यहाँ अकबर की उम्र दिया हुआ है, बस वर्ड में घुमाया हुआ है, इसमें कुछ क्वेश्चन में नहीं, बस पढ़ो और कर दो आंसर। ऑप्शन बी सही होगा, 20 होगा। अकबर का उम्र दिया हुआ है 20 है तो 20 हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं क्या है। नेक्स्ट है कि pineapple cost rupees 7 each, a watermelon cost rupees 5, X spends rupees 38 on this fruit, the number of pineapple purchased is. एक अनानास यदि 7 रुपए का है, एक तरबूज यदि 5 रुपए का है, तो इन फलों को खरीदने के लिए एक्स ने कुल 38 रुपए खर्च किए, तो कितने अनाना, अनानास खरीदे? सिंपल सा है कि वो आधा तो खरीदेगा नहीं, खरीदेगा तो पूरा होल में खरीदेगा, पूरा पूरा खरीदेगा। तो सिंपल सा 38 लाने के लिए हमें क्या करना होगा, seven into four plus five into two is equal to thirty eight. तो इसमें अनानास कितने का है, 7 रुपए का है, तो कितना खरीदा, 4 खरीदा, यानी टोटल 4 उसने अनानास खरीदा और दो कितना खर-, दो क्या खरीदा, वाटरमेलन खरीदा है। ठीक, तो पूछा क्या है, अनानास पूछा है, तो 4 हो जाएगा आंसर, ऑप्शन सी सही हो जाएगा। नेक्स्ट हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन, और three A is 3 years older to B, A जो है बी से 3 साल बड़ा है, तो यानी B A is equal to B plus three हो जाएगा, A is equal to B plus three and 3 years younger to C, C से क्या है वो 3 साल छोटा है, तो A C is equal to A plus three हो जाएगा। और B and D are twins, अगर बी और डी ट्विंस है तो B is equal to D हो जाएगा। ठीक, तो how many years is older C to D, C to D कितना ओल्डर है, ठीक, सी is equal to हो गया, हो गया A is equal to B plus three है, ये मान लीजिए हमारा इक्वेशन 1 है और ये इक्वेशन 2 है।
तो इक्वेशन वन को टू में रखेंगे तो c is equal to B plus three, A is equal to B plus three है, तो सी is equal to क्या हो जाएगा, ए की जगह रख देंगे बी प्लस थ्री, यानी बी प्लस सिक्स हो जाएगा, और बी बराबर कितना है, डी है, तो सी is equal to क्या हो जाएगा, डी प्लस सिक्स, यानी क्या हो गया, सी आपका छह साल बड़ा है डी से। नेक्स्ट हमारा क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, in a garden there are ten rows twelve columns of mango trees, the distance between the two trees two meter and distance of one meter is left from all the sides of the boundary of the garden. The length of the garden is. एक बाग में आम के पेड़ों की दस पंक्तियां एवं बारह स्तंभ है। प्रत्येक पेड़ के बीच में दो मीटर की दूरी है और बाग की बाहरी सीमा से चारों तरफ एक मीटर छोड़कर पेड़ लगे हैं। ठीक, इस स्थिति में बाग की कुल लंबाई कितनी है? ठीक, रो और कॉलम देख लेते हैं क्या होता है। रो ये हो गया और कॉलम ये हो गया। ठीक, ये कॉलम हो गया। अब बोला है कि जैसे अब बारह दस रो और बारह कॉलम है, अब उसके बाद जैसे मान लीजिए पार्क है, ये ग्राउंड है, इस ग्राउंड में दस रो और कॉलम के बाद यहाँ एक एक मीटर का डिस्टेंस दूरी छोड़ा हुआ है। ठीक, एक एक मीटर का छोड़ा हुआ है, ठीक, छोड़ा हुआ है। तो अब क्या पूछ, हाँ, पूछा क्या है, the length of the garden, length of the garden पूछा है। लेंथ ऑफ द गार्डन क्या होगा, लेंथ ऑफ द गार्डन इधर से लिया जाएगा। तो यानी अगर बारह कॉलम है तो बारह कॉलम है तो बारह कॉलम में कितने दो दो मीटर का डिस्टेंस है तो हर पेड़ के बीच में। तो अगर बारह कॉलम है तो अगर ये डिस्टेंस लेंगे तो ग्यारह बारह कॉलम में ग्यारह पड़ेंगे, तो ग्यारह इंटू दो बाईस हुआ है, ग्यारह इंटू दो बाईस हुआ, और प्लस एक एक मीटर इधर छोड़ा गया है तो एक एक मीटर या दो, तो यानी दो मिलाकर कितना हो गया, चौबीस मीटर हो जाएंगे। कितना हो गया, चौबीस मीटर। ये ऑप्शन सी सही हो जाएगा। नेक्स्ट हमारा, a tailor had a number of shirts pieces to cut from a roll of fabric. He cut each roll of equal length into ten pieces. He cut at the rate of 45 cuts a minute. How many rolls would be cut in 24 minutes? एक दर्जी को एक कपड़े की थान से शर्ट बनाने के लिए कपड़े काटने हैं। एक थान को वो कुल दस बराबर हिस्सों में काटता है और वो एक मिनट में पैंतालीस बार काटता है। बताएं कि 24 मिनट में वो कुल कितने थान काट लेगा। सिंपल सा है, 24 मिनट में अगर वो अगर ही cut each roll of equal length into ten pieces, दस पीस कटता है इक्वल रोल, अगर एक पीस को ही एक रोल कहा गया है तो सिंपल सा पैंतालीस, एक मिनट में पैंतालीस कटता है तो चौबीस से मल्टीप्लाई करेंगे कितना आएगा, एक हजार अस्सी आएगा, एक हजार अस्सी। तो वो दस का आ, कितना कटता है, एक पे दस रोल है तो दस से डिवाइड करेंगे हम तो एक सौ आठ आ जाएगा।
Each roll of equal length into ten pieces में कट कर रहा है, तो 45 कट करता है, 45 कट है ना, यहाँ 45 कट है, कट अ मिनट, एक मिनट 45 कट है, तो सिंपल सा है, अगर 45 कट एक मिनट में कटता है तो 24 मिनट में इतना एक, एक हज़ार अस्सी कट कटेगा। तो अगर ही cut each roll of equal length into ten pieces से, 10 पीसेस में तो 10 से डिवाइड कर देंगे तो 108 आ जाएगा। नेक्स्ट हमारा, ये तो बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है। There are deer and peacocks in a zoo, by counting heads they are 80, the number of their legs is 200, how many peacocks are there. एक चिड़ियाघर में हिरण और मोर हैं, चिड़ियाघर में उनके सिरों की कुल गणना 80 है और उनके पैरों की कुल गणना 200 है, तो चिड़ियाघर में कुल कितने हैं मोर हैं, हिरण और मोर हैं। ठीक, तो हिरण मान लो एक्स है और मोर कितने हैं, वाई है। हिरण और मोर के जो हेड है, हेड कितने होंगे सबका, हिरण हो या मोर हो, हेड तो सब कोई भी जानवर होता है, हेड तो एक ही होता है सबका, एक एक हेड होता है, तो टोटल 80 है, तो यानी एक्स प्लस वाई कितना हो गया, एक्स अस्सी हो गया। ठीक, और number of legs is 200, तो हिरण का एक्स माना है तो हिरण के कितने पैर होते हैं, 4 होते हैं, तो फोर एक्स प्लस और मोर के कितने होते हैं, two Y is equal to two hundred. तो यहाँ से दो से दो से डिवाइड करेंगे तो two x plus y equal to hundred हो गया। तो एक्स प्लस वाई, और ये पहला equation x plus y equal to eighty, इसको सॉल्व करेंगे, माइनस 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 करेंगे इसको, तो यहाँ से माइनस करेंगे, ये कट गया, यहाँ एक्स इक्वल टू ट्वेंटी हो गया, यानी हिरन हमारा कितना है, ट्वेंटी है। तो हिरन ट्वेंटी, तो पहले इक्वेशन में रखेंगे हम एक्स को ट्वेंटी रखेंगे तो मोर है वाई, तो वाई कितना आ गया साठ, यानी हमारे मोर कितने हैं साठ हैं। नेक्स्ट हमारा है, a father is now three times as old as his son. Five years back, चलिए लिखते हैं फाइव, और he was four times as old as his son, the age of the son. आज एक पिता अपने पुत्र से तीन गुना उम्र का है। ठीक, क्या है पिता यानी फादर के लिए एफ ले लेते हैं, अब पिता क्या है तीन गुना अपने बेटे का, तो F equal to three S son क्या, जबकि आज से पांच साल पहले, आज से पांच साल पहले पिता अपने पुत्र से चार गु-, चार गुना बड़ा था। ठीक, पांच साल पहले पिता जो अपने बेटे से चार गुना बड़ा था, एस माइनस फाइव। सिंपल सा, अगर यहाँ F equal to three S रखेंगे तो आपका इक्वेशन में बी जो सन है क्या पुत्र की उम्र पंद्रह आ जाएगा। F equal to three S यहाँ इक्वेशन रखें आपको पंद्रह आंसर आ जाएगा।
अब नेक्स्ट क्या है, if 100 cats kill 100 mice in 100 days then 4 cats would kill 4 mice in how many days. यदि 100 बिल्लियां 100 दिनों में 100 चूहिया, चूहिया मारती है तो 4 बिल्लियां 4 चूहियों को कितने दिन में मारेगी। सिंपल सा क्वेश्चन है, आप ये वाला फॉर्मूला पढ़े होंगे ना, M D H by W वाला, सिर्फ इसी पर करना है, ठीक। तो यहाँ एच तो है नहीं, तो आप एम डी बाई डब्ल्यू कर दीजिए तो कितना आ जाएगा, 100 आ जाएगा, 100 और 100 दिन में मारेगा, ठीक। नेक्स्ट हमारा a farmer built a fence around his square plot, he used 27 fence poles on each side of the square, how many poles did he need altogether? एक किसान ने अपने वर्गाकार खेत के चारों तरफ बाड़ लगाई है, उसने इसके लिए वर्गाकार खेती की हर दिशा में 27 खंभे लगाए हैं, तो पूरे खेत में किसान ने कुल कितने खंभे लगाए हैं। ठीक, सिंपल सा है, और 27 लगाता है तो ये ऐसा स्क्वायर प्लॉट है उसका, अगर इधर 27, इधर 27, इधर 27, इधर 27, तो एक बात ध्यान देंगे, अगर इधर 27 27 है तो यानी इधर 2 एक्स्ट्रा हुआ, इधर 2 एक्स्ट्रा हुआ, इधर एक एक एक्स्ट्रा हो जाएगा, ठीक ना। मान लीजिए 2 2 4 2 6 2 8, ठीक। तो मत चाहिए कितना था, 4 चाहिए था, इधर 4 माइनस होगा, ठीक। आप 27 को जब 4 से मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ एक एक एक्स्ट्रा आएगा, तो माइनस फोर कर देंगे तो कितना आ जाएगा, 108, 104 आएगा, 104, ऑप्शन बी सही होगा। नेक्स्ट हमारा टुडे इज वरुण बर्थडे, तो ध्यान से पड़ेगा, 1 year from today he will be twice as old as he was 12 years ago, how old is Varun today. आज वरुण का जन्मदिन है, आज के दिन से एक साल पहले, ठीक, आज के दिन से एक साल पहले की बात कर रही है, कर रहा है, उसकी उम्र आज से 12 साल पहले की उसकी उम्र से दुगुनी थी, तो वर्तमान में वरुण की उम्र कितनी है। सिंपल सा है, वर्तमान में पूछ रहा है, एक साल पहले होकर फिर 12 साल जा रहा पीछे, यानी बारह बारह चौबीस प्लस एक पच्चीस हो जाएगा, सिंपल सा। और नेक्स्ट हमारा है what is the smallest number of ducks that could swim in this formation? 2 ducks in front of a duck, 2 ducks behind a duck and a duck between 2 ducks. एक बत्तख के आगे दो बत्तख और बत्तख के पीछे दो बत्तख एवं एक बत्तख दो बत्तख के बीच के विन्यास के तैर, तैरने के लिए न्यूनतम कुल कितनी बत्तख चाहिए। सिंपल सा है, एक बत्तख देखते हैं, 2 ducks in front of a duck, एक बत्तख के पीछे आगे दो बत्तख है, ठीक, एक बत्तख हुआ, इसके आगे दो बत्तख, चल क्यों नहीं रहा, एक बत्तख है, इसके आगे दो बत्तख, और 2 ducks behind a duck, देखिए दो डक, एक डक के पीछे दो duck, and a duck between 2 ducks, एक डक दो डक के बीच में, यानी टोटल कितने डक चाहिए, 3 डक होंगे, टोटल कितने डक, 3 डक, ऑप्शन ए सही होगा।
The number of boys in a class is 3 times the number of girls. Which of the following number can't represent the total number of children in the class? Simple सा ये भी क्वेश्चन है। किसी कक्षा में लड़कों की संख्या लड़कियों की संख्या के 3 गुनी है। मान लिया लड़कों की संख्या थ्री एक्स है और लड़कियों की संख्या एक्स है, ठीक, 3 गुना है। तो कौन सी, निम्न में से कौन सी संख्या समा, समा संख्या कक्षा में विद्यार्थियों की कुल संख्या नहीं हो सकती, नहीं हो सकती, यानी टोटल कितना हुआ फोर एक्स। यानी सिंपल सा है कि ये जो भी नंबर होगा वो 4 से डिविजिबल होगा। तो ये 4 से डिविजिबल है, ये 4 से डिविजिबल है, ये 4 से डिविजिबल है, यानी 42 डिविजिबल नहीं है, तो यानी ये नहीं हो सकता। बच्चे जब भी होंगे तो होल में प्रेजेंट होंगे ना, फ्रैक्शन तो प्रेजेंट नहीं हो सकते ना, इसलिए 42 हो, होगा और मतलब ये हो नहीं हो सकता, इसलिए ऑप्शन सी सही होगा। What is the meaning of adviser in Hindi? Hindi में एडवाइजर का हिंदी में अर्थ क्या होता है? ऑप्शन डी होगा सलाहकार होता है, सलाहकार। और एडवोकेट, एडिक्वेट का हिंदी में अर्थ क्या होता है? हिंदी में अर्थ क्या होता है एडवोकेट का? What is the meaning of adequate in Hindi? उचित होता है, उचित। नेक्स्ट हमारा देखते हैं क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? एक्सेप्टेड का हिंदी में अर्थ क्या है? Accepted, what is the meaning of accepted, accepted in Hindi? स्वीकार, ऑप्शन ए सही होगा। Govind Ballabh Pant Sagar dam is constructed on which river? Govind Ballabh Pant Sagar बांध किस नदी पर बना है? ये काफी सिंपल क्वेश्चन है। रिहंद बांध पर बना हुआ है और ये उत्तर प्रदेश में है। और गोविंद वल्लभ पंत सागर डैम का दूसरा नाम भी रिहंद है, रिहंद डैम। अब find the suitable number at the following series. श्रेणी में प्रश्न चिन्ह के स्थान पर कौन सी संख्या होगी? ये एक सिंपल सा है, देखिए क्या होगा। 2 4 है तो यानी 2 डिफरेंस है यहाँ, यहाँ पर 2 अंतर है, यहाँ पर कितना 6 है, 2 है, 6 है, यहाँ 18 है। दो तिया छः, छः तिया अठारह, अठारह तिया चौवन, चौवन प्लस करके देखते हैं 28 में कितना आ जाएगा, आठ चार बारह और पाँच दो सात एक आठ, बयासी है, बयासी है, तो यानी ये ऑप्शन सी सही हो जाएगा। अब find the suitable number at the following series, ये भी सेम क्वेश्चन है। क्या है, एक दो, एक अंतर है, दो अंतर है, तीन अंतर है, और ये कितना है, चार अंतर है, चार यानी अब पांच अंतर हो जाएगा, पांच डिफरेंस होगा यानी सोलह होगा, सोलह होना चाहिए। चलिए देखते हैं सोलह है कि नहीं, सिक्सटी वन, सोलह, ऑप्शन सी, ऑप्शन बी सही होगा, सोलह। नेक्स्ट हमारा find the suitable numbers at the following series. ठीक, ए है, बी है, सी है, यानी नेक्स्ट होगा हमारा डी, डी कहीं है, डी यहाँ पर है, और क्या है, जेड है, वाई है, एक्स है, अब डब्ल्यू आएगा, तो यहाँ डब्ल्यू होना चाहिए, यानी ऑप्शन सी सही होगा। ठीक, और विच स्टेट, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, which state will be hosting the thirty six edition of national games of India 2018। ये तो पुराना क्वेश्चन हो गया, वैसे देख लेते कौन किया है इसको। सी है ऑप्शन गोवा होगा, ऑप्शन सी गोवा। नेक्स्ट हमारा which of the following country shares minimum length of land boundary with India. निम्न में से भारत अपने किस पड़ोसी देश के साथ सबसे छोटी भूमि सीमा साझा करता है? अफगानिस्तान होगा। और सबसे ज्यादा किसके साथ करता है? बांग्लादेश के साथ करता है सबसे ज्यादा। और नेक्स्ट हमारा BrahMos is a joint venture of India and, BrahMos Bharat का निम्न में से किस देश के साथ एक संयुक्त उद्यम है? किसके साथ है? रसिया के साथ है ब्रह्मोस। और नेक्स्ट है हमारा Bhopal gas tragedy was caused due to leak leak of which of the following. Bhopal gas त्रासदी निम्न में से किस गैस के रिसाव के कारण हुए था? किस किस गैस का कारण हुआ था? मिथाइल आइसोसाइनाइड। ऑप्शन बी सही होगा, ऑप्शन बी। नेक्स्ट हमारा the previous capital of Gujarat state was, Gujarat राज्य के पूर्व में राजधानी कहाँ थी? अहमदाबाद था। Ahmedabad previous capital of Gujarat थी अहमदाबाद, ऑप्शन ए सही होगा। और नेक्स्ट हमारा in which district of Gujarat the Statue of Unity is situated. Gujarat के निम्न में से किस जिले में स्टैचू ऑफ यूनिटी स्थित है? नर्मदा में स्थित है, नर्मदा में स्थित। नेक्स्ट हमारा क्या है? The Richter scale measures what in respect of earthquake. ये क्वेश्चन आपको कंफ्यूज कर सकता है। रिक्टर स्केल भूकंप के संबंध में निम्न में से क्या मापता है? इंटेंसिटी या मैग्नीट्यूड या सी, ये तीनों में आप कंफ्यूज हो सकते हैं। आ, सही है, इसका आंसर क्या होगा? परिमाण, मैग्नीट्यूड नापता है, ठीक, मापता है, मैग्नीट्यूड मापता है। नेक्स्ट हमारा ब्रिटिश राज में दिल्ली से पूर्व भारत की राजधानी निम्न में से कौन थी? During the British rule which of the following was the capital of India just before Delhi. क्या इसका आंसर होगा? ऑप्शन बी कलकत्ता होगा। ये आप ज्यादा लोगों को पता होगा आपसे। और नेक्स्ट हमारा as per motor vehicle act the gross vehicle weight of for LMV should not exceed beyond. Motor vehicle act के अनुसार लाइट मोटर व्हीकल श्रेणी में वाहन का सकल भार अधिकतम कितना होना चाहिए? कितना होना चाहिए? 7500 केजी। ऑप्शन ए सही होगा, 7500 केजी होना चाहिए। नेक्स्ट हमारा form 20 of RTO is utilised for which of the following purpose. RTO के फॉर्म 20 का उपयोगिता क्या है?
इसका आंसर होगा ऑप्शन डी होगा, वाहन के पंजीकरण के लिए आवेदन फॉर्म है, form of application for registration of vehicle. Next हमारा देखते हैं क्या है question, which of the following activities are not performed by performed by RTO. निम्न में से कौन सी कार्यवृत्ति आरटीओ नहीं करता है, कौन सा कार्य नहीं करता आरटीओ? ऑप्शन बी होगा, maintain database of manufactured vehicle, निर्मित वाहनों का ब्यौरा तैयार करना, ये आरटीओ का कार्य नहीं है। तो आरटीओ कौन कौन सा कार्य है? Motor vehicle tax collection, mechanical inspection of accidental vehicles and issue international driving permits. Mohan motor वाहनों से संबंधित टैक्स का संचयन करना, दुर्घटनाग्रस्त वाहनों का मशीनीकृत निरीक्षण करना और अंतरराष्ट्रीय स्तर पर वाहन चलाने हेतु परमिट जारी करना, ये सब काम है आरटीओ का। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, यदि आप एक चौराहे की तरफ पहुंच रहे हैं और आप यातायात हेतु पीली बत्ती देखते हैं तो आप, if you are approaching an intersection and you see yellow traffic light you must, क्या होगा इसका आंसर? इसका होगा स्लो डाउन एंड स्टॉप, वाहन धीमा करके रोक देंगे। अगर आप एक अगर आप एक के पास एक प्रशिक्षु मोटरसाइकिल लाइसेंस है तो if you hold a motorcycle learner licence you, इसका आंसर क्या होगा? Can only ride with licensed rider, आप मोटरसाइकिल चला सकते हैं केवल एक लाइसेंस धारी के साथ। और नेक्स्ट हमारा the number of passenger you are allowed to carry in a private vehicle is recorded in the, एक निजी वाहन में कितने यात्रियों को बैठा सकते हैं डैश में लिखा होता है। इसका आंसर क्या होगा? रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट में लिखा होता है कि आप एक प्राइवेट जो प्राइवेट व्हीकल इसमें कितने लोग को बैठा सकते हैं। नेक्स्ट हमारा एक ट्रैक्टर चालक को अपने साथ नहीं बैठाना चाहिए। A tractor driver must not carry any passenger, कोई भी यात्री को नहीं बैठाना चाहिए। अ ट्रैक्टर ड्राइवर किसी भी पैसेंजर यानी यात्री को नहीं बैठा सकता। नेक्स्ट है what does this road sign mean, यह निशान क्या इंगित करता है? नैरो रोड अहेड, आगे सकरी सड़क है।
नेक्स्ट क्या है, what does this road sign suggest? यह निशान क्या इंगित करता है? क्या इंगित करता है? Option A cross road ahead, आगे चौराहा है। Chipko movement is related with, Chipko आंदोलन किससे संबंधित है? ये काफी आसान क्वेश्चन है। अगेंस्ट द डिफॉरेस्टेशन, वनों के कटाव के विरुद्ध है चिपको मूवमेंट। नेक्स्ट हमारा है which of the following gas is principal green house gas? निम्न में से कौन सा गैस प्रमुख ग्रीन हाउस गैस है? कौन सा है? CO2 है, कार्बन डाइऑक्साइड है, प्रमुख ग्रीन हाउस गैस है। नेक्स्ट हमारा है Bharat stage emission standard were introduced in India in which of the following year? Bharat stage emission standard किस वर्ष लागू किए गए थे? 2000 में लागू किए गए थे। कब लागू किए गए थे? 2000। और ये 2020 में बी एस सिक्स लागू कर दिए जाएंगे, बी एस सिक्स। और in each of the following year first emission norms for diesel vehicle were introduced in India? और भारत में किस वर्ष डीजल वाहनों से संबंधित प्रथम उत्सर्जन के मानक लागू किए गए थे? कब लागू किए गए थे बताना आपको। 84 का डी होगा, ऑप्शन डी, 1992 में। नेक्स्ट हमारा which of the following has been not included in Bharat? Which of the following has not been included in Bharat? निम्न में से कौन सा भारत स्टेज एमिशन स्टैंडर्ड का हिस्सा नहीं है? CO2 ऑप्शन ए होगा, कार्बन डाइऑक्साइड। नेक्स्ट देखते हैं which of the following has a least percentage in environment of earth? पृथ्वी के वायुमंडल में निम्न में से किसकी प्रतिशतता सबसे कम है? किसका है? कार्बन डाइऑक्साइड का है। ठीक, कार्बन डाइऑक्साइड का है। Which of the following is the lowest layer of earth environment? पृथ्वी के वायुमंडल में सबसे निचली परत में को क्या कहते हैं? ट्रोपोस्फेयर कहते हैं। ट्रोपोस्फेयर के ऊपर स्ट्रेटोस्फेयर होता है। स्ट्रेटोस्फेयर में ही एरोप्लेन उड़ता है, आपका ओजोन लेयर स्ट्रेटोस्फेयर में ही पाए जाते हैं। और the name of the galaxy to which the earth belongs, पृथ्वी जिस आकाशगंगा से संबंध रखती है उसका निम्न में से क्या नाम है? क्या नाम है? मिल्की वे गैलेक्सी नाम है। ऑप्शन ए सही होगा। Which of the following causes acidic rain? Acidic rain निम्न में से अम्लीय वर्षा का कारक कौन है? Sulphur dioxide and nitrogen oxide both together. Sulphur dioxide होगा, नाइट्रोजन ऑक्साइड, उपरोक्त दोनों मिलकर।
और नेक्स्ट हमारा which of the following is regarded as world environment day. निम्न में से कौन सी तिथि विश्व पर्यावरण दिवस के रूप में मनाई जाती है? पांच जून, फिफ्थ जून, ऑप्शन सी सही होगा। नेक्स्ट हमारा the major contributor of carbon monoxide is, carbon monoxide का मुख्य कारक निम्न में से क्या है? मोटर व्हीकल है। मोटर व्हीकल कैसे है? मोटर व्हीकल में जब आपका ये जो फ्यूल होता है सही से नहीं नहीं बर्न होता है तो उसमें से कार्बन मोनोऑक्साइड रिलीज होता है, जो हमारे ब्लड को बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट करता है। हीमोग्लोबिन ऑक्सीजन से ज़्यादा कार्बन मोनोऑक्साइड के ज़्यादा प्रति अट्रैक्टिव होता है। Ozone is found in which layer of atmosphere? Ozone वायुमंडल के किस परत में पाई जाती है? अभी मैंने ऊपर बताया था स्ट्रेटोस्फेयर में पाया जाता है, ऑप्शन सी सही होगा। The Taj Mahal is being affected by, Taj Mahal निम्न में से किससे प्रभावित है? ताजमहल किससे प्रभावित होता है? एयर पॉल्यूशन की वजह से प्रभावित होता है। और CNG is a clean fuel हो जाए कि सीएनजी का फुल फॉर्म क्या है? Compressed natural gas. Chlorofluorocarbon is used as, chlorofluorocarbon निम्न में से किसमें उपयोग होता है? किसमें उपयोग किया जाता है क्लोरोफ्लोरोकार्बन का? रेफ्रिजरेटर में यूज होता है, एयर कंडीशनर में होता है और परफ्यूम में भी यूज होता है, यानी ऑल ऑफ दिस होगा, ऑप्शन डी सही होगा। Air pollution causes, air pollution क्या करता है? रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम कॉज करता है। वायु प्रदूषण से श्वसन संबंधी बीमारियां होती हैं। नेक्स्ट हमारा है when the first rail was started in India, कब स्टार्ट किया गया था? भारत में प्रथम रेलवे किस वर्ष चलाई गई थी? 1853 में चलाया गया था, 1853 में। हाँ, जहां तक मुझे याद है लॉर्ड डलहौजी के कार्यकाल में चलाया गया था, ये एक बार देख लीजिएगा, लॉर्ड डलहौजी हैं। और नेक्स्ट हमारा which of the following country is the largest producer of coal in the world. संपूर्ण विश्व में निम्न में से कौन सा देश सबसे बड़ा कोल उत्पादक है? सबको पता होगा, चाइना है, चीन है सबसे ज्यादा कोल उत्पादक देश। Which of the following Indian state is the highest coal reserve, निम्न में से किस भारतीय राज्य में सर्वाधिक कोल भंडार है? सबको पता है, झारखंड है। Pencil is made of which of the following carbon, pencil बनाने में निम्न में से कौन सा कार्बन उपयोग किया जाता है? ग्रेफाइट यूज किया जाता है, और ग्रेफाइट ऑप्शन सी सही होगा, ग्रेफाइट। ये हमारा लास्ट क्वेश्चन था। अगर आपको ये, अगर आप यहाँ तक देखें लेक्चर तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। Thank you for watching. आपका दिन शुभ हो, धन्यवाद।